जोश पाउडर एक पेड़ की बार्क से बना हुआ है अच्छा वाला पेड़ की बार्क से बनता है जिसको प्लांट का नाम है लिट्सी ग्लूटिनेसा बहुत अच्छी क्वालिटी का जब यह होता है तो इसकी करीब जो सीपीएस वैल्यू जिसको सेंटीपॉईज बोलते है वो विसकॉस्टी का मेजर्मेंट है सेंटीपॉईज वो छे हजार तक होती है जिसको करीब ब्यालीस कप्स बोलते हैं ब्यालीस कप्स का मतलब यह नहीं कि ब्यालीस कप में होता है विसकॉस्टी का दूसरा मेजर्मेंट का तरीका यह है कि एक स्पेशल कप आते हैं उसमें नीचे एक छेद होता है हम अपना जो भी पाउडर होता है उस पाउडर को जैसे जोश आप डेड़ परसंट यूज़ करते हैं तो आठ ग्राम मान लीजे 500 ml में आपने डिजॉल्व कर लिया हिला लिया मिला लिया और उस कप को उसमें डाला थोड़ी देर पांच मिनट छोड़ दिया और कोई भी हवा या बबल उसमें नहीं चुपके होने चाहिए टेंपरेचर बराबर हो जाना चाहिए उसके बाद उस कप को जैसे ही आप निकालते हैं तो अपनी घड़ी टाइमर आउन कर दें अगर वो 36 कप है तो करीज चारजार साथ सो सीपीएस हा गई है और अगर 42 कप है तो 6000 सीपीएस है तो जो कप्स हैं वो एक मेजरमेंट के तरीके हैं जोश पाउडर नो कप से लेकर के 42 कप तक का आता है 42 कप का करीब 80 रुपे किलो है और जो 36 कप का है जिस अच्छी क्वालिटी का जो करीब तेड़ पॉर्सेंट यूज होता है मतलब एक किलो में एक सो पचासे ग्राम यूज होता है वो करीब 65 रुपे किलो आता है वियत नाम से ये क्या करते हैं कि इसमें पत्तियां बार्क की जगए पत्तियां भी मिला देते हैं पत्तियां मिलाने से क्या होता है कि उसकी बैंडिंग उसकी गमिंग अच्छी नहीं होती है वो सस्ता कर देते हैं तो बहुत सारे बनाने वाले लोग इसमें सस्ते वाले यूज कर रहे हैं नो सेकंड का मतलब है वो नो सेकंड में खाली वो होता है जो जल्दी खाली हो जाता है इसका मतलब वो पतला है जितना ज्यादा टाइम लगेगा वो तो नहीं थिक विसकस है इसका मतलब उसमें चीनी ज्यादा डाली इसका ये मतलब होता है कि चाशनी कैसी है पतली या मूट जो लोग सस्ता वाला लेंगे वो सस्ता होगा अगर नहीं लेंगे तो आगर बती अच्छी नहीं मिलेगी सस्ते के लिए जो लोग पीछे पढ़ते हैं वो बेकार गलती करते हैं झाला लेंगे पाल लेंगे लोग स्ते करते हैं